जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपनी YouTube channel free knowledge 1998 पर। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं SSC GD भर्ती 2021 के बारे में। SSC GD भर्ती में कितने विद्यार्थियों को सीबीटी में पास किया जाता है और कितने विद्यार्थियों को पीईटी और पीएसटी के लिए बुलाया जाएगा। और साथियों, एसएससी ने जो न्यू रूल्स बनाए हैं, जो न्यू रूल्स अपडेट हुए हैं 2021 में, इसकी भी पूरी जानकारी आपको ए टू जेड इस वीडियो पर मिलने वाली है। तो साथियों, वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। साथियों, यह स्क्रीन पर आप देख रहे हो, यहाँ पर जी न्यूज़ की तरफ से आपको बताया गया है कि लिखित एग्जाम में इतने अभ्यर्थियों को किया जाएगा सफल घोषित, इसमें चयन का गणित। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हो, यहाँ पर पूरी जानकारी आपको दिया गया है। मैं आपको इसकी पूरी ए टू जेड जानकारी देने वाला हूँ। साथियों, यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, यहाँ पर दिया हुआ है लिखित परीक्षा में इतने अभ्यर्थी हो सकते हैं सफल। आधिकारिक अधिसूचना के मुताबिक कर्मचारी चयन आयोग पीईटी और पीएसटी के लिखित परीक्षा में 12 गुना अभ्यर्थियों को सफल कर सकता है। मतलब साथियों, आपकी जो वैकेंसी आई हुई है पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर, तो इसका 12 गुना कर दीजिए आप, तो आपका टोटल तीन लाख तीन हज़ार दो सौ बावन, मतलब कि इतने विद्यार्थियों को पास किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पर साफ साफ दिया हुआ है कि 12 गुना विद्यार्थियों को सीबीटी में पास कर दिया जाएगा। ठीक है, इसके आगे दिया हुआ है इस बार एसएससी ने कुल पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पदों के लिए भर्तियां निकाली है। इसके हिसाब से देखा जाए तो इस बार एसएससी कुल तीन लाख तीन हज़ार दो सौ बावन अभ्यर्थियों को पीईटी और पीएसटी के लिए बुला सकता है। हालांकि इस पर नियम फैसला रिजल्ट जारी करने के बाद लिया जाएगा। साथियों, आप सभी को बता दें कि आप सभी को 12 गुना विद्यार्थियों को सीबीटी में आपको पास किया जाएगा और जो है पीएसटी के लिए इतने विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा। साथियों, आप अपने पढ़ाई के साथ साथ आप पीईटी और पीएसटी की भी तैयारियां कर लें, क्योंकि बहुत से विद्यार्थी जो आपको पता है कि फिजिकल से अनक्वालिफाई हो जाते हैं। आपको आप सब आप सभी को पता है कि SSC GD में आपको सबसे पहले ग्राउंड दिया जाता है, मतलब आप फिजिकल निकालना पड़ता है, उसके बाद मेडिकल और रीमेडिकल बहुत से स्टूडेंट छट जाते हैं। तो आप सभी तैयारी के साथ साथ अपनी पीएसटी और पीईटी की भी तैयारियां करते रहें तो आपको उसमें बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिलने वाला है। ठीक है, और साथ ही आप सभी को पता है कि इस बार आपका SSC GD में जो है माइनस मार्किंग है जीरो पॉइंट टू फाइव की, तो इस बार आपका जो है कट ऑफ ज़्यादा भी आ सकता है और कम भी आ सकता है, क्योंकि साथियों आप सभी को पता है कि लॉकडाउन के चक्कर में बहुत से विद्यार्थी, कई लोगों ने पढ़ाई भी छोड़ दिया और कई लोगों ने अपनी पढ़ाई को जारी रखा है। तो साथियों, यदि आप 80 या 80 प्लस आप यदि आप SSC GD में लाते हो तो आपका साथियों जो सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई है। आप सभी को पता है कि SSC GD में सबसे पहले आपको सीबीटी पास करना होता है, उसके बाद आपका जो है फिजिकल रहता है, उसके बाद मेडिकल, यदि आप मेडिकल में अनफिट होते हो तो आपको रीमेडिकल दिया जाता है, उसके बाद फाइनल आपकी मेरिट लिस्ट बनती है। तो मतलब आपको बहुत सारे पेस क्वालिफाई करना पड़ता है। तो आप अभी सभी चीज़ में आप ध्यान दें, आपका फिजिकल में भी आप ध्यान रखें, और आप अभी जो जिस चीज़ में आपका मेडिकल में आप थोड़ा सा अनफिट समझ में आ रहा है तो उसका भी आप चेकअप करवा लें और उसमें आपका ध्यान दें, तो आपको क्या है कि मेडिकल में आपको ज़्यादा दिक्कतें नहीं जाएगी। ठीक है, तो आप सभी को पता है कि इस बार SSC GD में माइनस मार्किंग रखा गया है, तो आप अच्छे से तैयारियाँ करें। और I hope कि आपको समझ आया हो कि मैंने आपको क्या-क्या जानकारी दिया हो। और जैसे ही कुछ और अपडेट आपको मुझे मिलता है तो मैं आपको इसके लिए न्यू वीडियो बनाकर दे दूँगा। ठीक है साथियों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।